हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं आप लोग की तरफ से बहुत सारे आने वाले क्वेश्चन के बारे में जो कि e kalyan से रिलेटेड है। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिसका अभी तक डी डब्ल्यू ओ या फिर डी ए ऑफिसर के पास से ही अप्रूव हुआ या फिर वहाँ पे पेंडिंग है। अगर पेंडिंग है तो आप उसको जल्द से जल्द ठीक करें, जो भी डॉक्यूमेंट मांगा है उसे जल्द से जल्द उसमें फिलअप कर दे तो बेटर रहेगा। अब आगे देखते कि अभी तक आखिर डीए ऑफिसर के पास ही क्यों अप्रूव हुआ, अभी तक आगे क्यों नहीं गया, मतलब एए के पास क्यों नहीं गया। तो गैस मैं बता दूं कि अबर जो फॉर्म फिलअप जो हुआ था बहुत देरी तक हुआ था, लाइक पंद्रह जनवरी तक डेट था इसका। तो अभी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिसका कॉलेज से भी अप्रूव नहीं हुआ, तो आप लोग घबराए नहीं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि अभी तक डी ऑफिसर के ही पास क्यों है मेरा डॉक्यूमेंट। एक बात हम बता दे रहे हैं, जैसे जब आप आ, अपना डॉक्यूमेंट अपलोड कर रहे थे तो अगर आप जीरोक्स कॉपी आप दिए होंगे डॉक्यूमेंट अपलोड करने टाइम, तो आप उसको उसमें जो नीचे अपना सिग्नेचर करके ही अपलोड करें, ठीक है। नहीं तो कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर आप जीरोक्स कॉपी अगर आप, आप स्कैन किए हैं अपलोड करने में e kalyan के साइट पे, तो क्या होता है अगर आप सिग्नेचर नहीं किए हैं तो अप्रूव तो हो जाता है, लेकिन जब ए ए के पास जाता है तो पैसा नहीं आता। तो आपको बस इतना ही करना है कि अगर गलती से रिजेक्ट हो गया या फिर अभी तक अप्रूव नहीं हुआ है और अगर पेंडिंग दिखा रहा है तो फिर आपको ये काम ज़रूर करना है। डॉक्यूमेंट में जो भी आप अपलोड कर रहे हैं वो ध्यान रखिए, अपना सिग्नेचर उसमें ज़रूर रखें, नहीं तो फिर प्रॉब्लम होगा। ये हम बार-बार बोल रहे हैं, ठीक है। अगर आपका बैंक अकाउंट लिंक नहीं है आधार कार्ड से तो उसको भी लिंक करवा लें, क्योंकि पैसा नहीं आएगा final approve हो जाने के बाद भी। पिछले बार ऐसा ही हुआ था, बहुत सारे स्टूडेंट का बैंक अकाउंट लिंक नहीं था आधार से, जिसके कारण final approve तो हो गया था लेकिन पैसा नहीं आया था। तो आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप अपना अकाउंट जो है सो आधार कार्ड से लिंक करवा लें। अगर प्रॉब्लम है तो आप एक नया पासबुक खोला लें, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपने कोई दूसरा पासबुक सबमिट कर दिया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अभी भी अगर आपका अभी भी कोई पासबुक ऐसा खुलवा लेते हैं जिसमें डीबीटी लिंक हो जाता है तो भी आपका पेमेंट आ जाएगा, तो डरिएगा नहीं, ठीक है। और बात रहा final approve kab hoga, तो अभी हम बता दें कि अभी किसी का भी डॉक्यूमेंट आगे नहीं बढ़ रहा है। जब जिसका final approve ए ए हो चुका है, अगर उसका पेमेंट आना शुरू हो जाएगा तो फिर जिसका डी ऑफिसर के पास है या फिर डी डब्ल्यू ओ के पास है उसका आगे बढ़ेगा। तो अभी घबरा नहीं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।